Hello Friends, Welcome to PK Technical World Friends, Today my presentation topic is about figures of speech दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को figures of speech के बारे में बताऊँगा के figures of speech किसे कहते हैं और इसके इलावा हमारे पास figures of speech कौन कौन से हैं ठीक है? तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो सबसे पहले आते हैं figures of speech की definition की तरफ Definition, a figure of speech is a word or phrase that possesses a separate and deep meaning from its lateral meaning There are many figures of speech and literary techniques used by good orators and writers to make their speeches and writings emotional and interesting दोस्तों figures of speech हमारे पास in the form of words भी हो सकते हैं phrases भी ہो सकते हैं दोस्तों figures of speech का लवी मानी लवी मानी मतलब उसका जो original मानी होता है उनके पीछे एक और meaning होता है टीक है जब हम एक बात को सुन लेते हैं एक वर्ड को सुन लेते हैं एक फ्रेस को सुन लेते हैं उनका एक मीनिंग होता है वाजिख मीनिंग होता है लेकिन जो गुड आरियेटर्स होते हैं जो के अच्छे राइटर्स होते हैं या अच्छे स्पीकर्स होते हैं या अच्छे म मीनिंग होते हैं ठीक है जो के common लोग होते हैं वो उसको लेटरल मीनिंग को देखते हैं लेकिन जो intellectual बंदे होते हैं वो behind the words को देखते हैं ठीक है वो words जिनका literal मीनिंग के उस पार एक और मीनिंग हो ठीक है literal मीनिंग के इलावा एक और deep meaning हो ठीक है deep meaning का मतलब है जो के हर बंदे की समझ में नहीं आती ठीक है intellectual बंदे जो होते हैं ये जो figures of speech होते हैं ये उन्हीं के लिए होते हैं ठीक है दोस्तो हमारे पास figures of speech बहुत ज्यादा है लेकिन यहां पर हम वो figures of speech explain करेंगे जो कि daily बिस्स पी यूस होते है articles में यूस होते है poems मेह होते है stories या जो daily life में यूस करते है figures of speech को literary devices भी कहते हैं ठीक है literary techniques भी कहते है literary devices भी कहते हैं जो कि उसको use करते है aureators उस बंदों को कहते हैं जो के दरबारों में होते हैं लोगों को कन्विंस करते हैं तक्रीरों और बयानात की तरोगों को उकसाते हैं या लोगों को मतलब समझानी की कुशिश करते हैं फिलासोफर टाइप्स के होते हैं ठीक है उनको औरियेटर्स कहते हैं ठीक है जो के तक्रीरें करते हैं एंड राइटर्स जो के वो बंदे जो राइटिंग करते हैं स्टूरी लेगते हैं पाइम्स लेगते हैं पाइट्स वगेरा जो होते हैं उसको राइटर्स कहते हैं to make their speeches and writings emotional and interesting दोस्तों ये लोग figures of speech को इसलिए यूस करते हैं ताके ये अपने writings में emotional जो टच होता है वो दे ठीक है अपने writings को emotional टच दे लोगों का जो interest है उसको देखे उसके मताबक वो figures of speeches करते हैं ताके लोग उसके writings में उसकी poems में उसकी जो बयानात हैं उनमें interest लें उनकी attention को attract करने के लिए यो लोग figures of speech यूज करते हैं ठीक है दोस्तों हमारे पास है figures of speech बहुत ज़्यादा लेकिन यहाँ पर जो मैंने mention किये है ये है most important figures of speech आप लोगों ने इसमें एक को भी नहीं मेंस करना है सब को सीकना है ठीक है क्योंकि ये exam point of view के साथ साथ daily based की use में भी आप से पूचे जा सकते हैं interviews में भी आप लोगों से पूचे जा सकते हैं तो सबसे पहले जो हमारे पास है वो simili है दुस्तरे नमबर पर हमारे पास metaphor है तीसरे नमबर पर हाइपर बल्ले है चौती नमबर पर illustration है पांच उर पर हमारे पास onomatopoeia आता है पर आता है paradox पर एनालजी है परसनिफिकेशन है क्लाइमिक्स है इंटी क्लाइमिक्स है एक्जमरान है तो दोस्तों ये सब के सब जो है ये important है इन सब को हम one by one explain करें तो दोस्तों आज के लिए इतना ही काफी है कल से हम start करेंगे similar or metaphor को पर हम पढ़ेंगे hyperbole illustration को तो दोस्तों one by one हम इनको explain करेंगे ये मैंने तरतीब बाइस नहीं लिखे है ताकि आप लोग सीखें ना कि आप लोग रठा लगाएं ठीक है दोस्तों बहुत जो students होते है वो रठा लगाते हैं पहले similar को सीखते हैं पर metaphor को सीख लेते हैं पर hyperbole पर इलिटरेशन जब आप उससे पूछ लेते हैं कि direct आप उससे पूछ लेते हैं इलिटरेशन क्या होता है तो फिर वो confused हो जाते हैं ठीक है इसलिए मैंने यहां पर तर्तीब वाइस नहीं लेके हैं ताकि आप लोग को सीखने में आसाने होगी ठीक है तो दोस्तों आज के लिए इतना ही काफी है अगर figure of speech का जो main definition है figure of speech कैसे कहते हैं इसमें कौन कौन से प्राबलम है तो आप लोग मुझसे WhatsApp पर contact कर सकते हैं इसके इलावा अगर ना हो तो आप लोग comment box में भी mention कर सकते हैं Thank you very much